ओर्गेनाइजेशन ने कोरोना ने लेने मोटी जायरात करीशे डबली अचोय कहुँए के कोवीड अवे वैश्विक स्वास्ते इमर्जनसी नथी आंगे इमर्जनसी कमिटी नी पंदर मी बैठक मा नेडे लेवामा आवगा छे डबली अचोय कहुँए के 30 जानिवारी 2020 ना रोज कुवीड ने वैश्विक स्वास्ते इमर्जनसी जायर करवामा आवगा आवगा ती जो के डबली अचोय स्पष्टता करीशे के कोरोना हजुपन वैश्विक स्वास्ते माटे खत्रो हो छे डबली अचो अनुसार जारे कोरोना ने ग्लोबल हैर इमर्जनसी जायर करवामा आवगा ती त्यारे चीन मां सोथी ओचा कोरोना केस जुआ मले हाथा आने कोई नुमात थायू नथी जमुकाश्मिरमाँ वधू एक वार सुरक्षा दलो अने आतांकियों वच्चे अत्रामन दि घट्ना ने आतांकियों वच अत्रामन धेल हो छे हमदकितफ द आत्रामन बाद राजोरी इमां इंटरनेट सेquar बन्द करीं वमाही अनुसाद वहिली सवारे चुरक्षा दरणने टीमोरी त्यारे आत्रामन घायल हिए तो चार ज्यमाहीं त्कार को द्वारा मर्थी माही ती अनुसार आतंक्यों नजीक ना को विश्दार मा छुपाया होई तेवी आश्रंकाश आतंक्यों ने पकड़वा माटे सेना इस सर्च ऑफरेशन हाथ दर्यूश है कि मैं बड़ा इंफॉर्चनेट इवंट है एक तो मैं पहले श्यदानजली देना चाहता हूँ हमारे बाहदूर सपायों को जिम्में वहां वह विर्शादत हाजल किये और साथ में जो काहरेना हल्थ हरकत पाकिस्तान की दोवारा बार बार होती है यह बिलकुल इन हुमन है औ पाकिस्तान की और जिस तरी किसी G20 की मीटिंग इस बार पहली बार 20 कंट्री का बड़े-बड़े मिलुक ब्रिटिन हो यूके हो जापान हो जर्मनी हो उनके कंट्री जब यहां आते हा सोधी अरभिया हो यह मुझे लगता है उनको रासनी आता है उनको लगता है कि हम लोग कैसे खोन खराबा यहां कश्मीर को खोन खराबा देखना चाते है बे दिवस भैला जरे शरत पवारे राजी नामो आपफनो एलान करिऊ त्यार थीज बारासनी राजनेती मा घणी हल्चल मची गे हाती शरत पवारे एलान करिऊ त्यार बाद अनेक बैठेकोनो दोर चालियो मुंबई मा एनसीबी कार्याले मा कारेकरोनो जमाडो जोवा मले तो गटबंदन ने लेने पण अनेक अटकलो भैती थी यहती शरत पवारे एनसीबी ना प्रमुक पदे थी राजी नमू आपया बाद आगामी अध्यक्ष कौन बन शे तेने लेई चर्चाओ चाली रहती परन्तु आ तमाम चर्चाओनों अन्ता आवे चे एनसीबी ना नेता छगन भुजबले जनावी के एनसीबी ना अध्यक्षरत पवार यथावत रहे शे कमीटी ये जेपन निने लिदो चे तेने निने मा कोईपन प्रकार नो फेरफार थाशे ने कानके समीटी ने बैठेक मा सर्वान उमत्या निने लेवाया चाग जो कमीटी पवार साब ने निर्मान की थी उनके इस्तिफा देने के बाब कि वह अगला निने जो ये समीटी लेंगी उस समीटी की जो कमीटी की मिटिंग हुई एक दिल से एक मच से निर्ने हुआ कि पवार साब ही राश्टबादी कामरेस पक्षके जो अगले आगे भी अध्यक्षपत पर बने रहेंगे आइसी बिन्ती जो है उनको किरिये और हमारा एक दिल से निर्ने हुआ है उनकी जो प्रसाव जो थो उसका उनको हमने सौप दिया है एनसीबी ना प्रहुग तरीके शरत पवार यथावत रहे तेवो निर्णे सुक्रवारे मलेली कमिटी नी बैठक मा लेवाया उचे जैरे राजसबाना सांसर्ट संजेर आउते जनादू के जम्ना माटे तेवो राजकरन मा आवया छे अने सामाजीक अने राजकिया कारियों करी रहा छे ते नेता जैरे राजकरन थी दूर रहे छे तेरे आप्रकार नी आराजकता सर जाई शे नेने लेवा माटे जैरे कारोबारी नी रचना कर्वाम आवी अती तेनी पासे पवार साहिब ने फरी जुन्टवा सिवे बीजो कोई विकल्प नहोता हूँ करें ते नेता है राजनिती से जूर होता है तो इस वकार के आप्राजकरी विजे राष्टवाजी कवरेश पर्टी में देखिये इसलिए वे कार्यकरने बनाई थी ने लेने की लिए उनके पास और के विकल्प नहीं था कि फिर एक बार तो आपको ही चुने और आप ही पा देश के लगबक सभी प्रमुक विरूजी पार्टी के नेतावने इसमें श्रीवशना पार्टी की गुद्धो ठकरेजी भी है तबीने यही भावना व्यक्ति है कि अब देश को आपकी दरुवत है बड़ा ब्रदान एलंद्र मोधिये शुक्रवारे दह केरला स्टोरी मुद्धे वाद करता खागु के जिला केटलाक वर्षों मा आतंकवादनों वधुएक भयानक स्वरूप सामे आगुशे बॉम बंदुक अने पिस्तोल नो अबाद संब्लाई शे पन अंदर थी समाद ने पोकल करवाना आतंकवादी कावत्रा नो अबाद न थी संब्लाई रहा हुँ अब आतंकवादी कावत्रा पर आधारित फिल्म दकेरल स्टोरी असकाल खुब चर्चा मा शे पर आधारित फिल्म दकेरल स्टोरी एक राजनी आतंकवादी उने नीती पर आधारित स्टोरी शे और तक ने आतंके इस स्वरूप पर चिंता जताई है ऐसी ही आतंकी साजिश पर आतंकी साजिश पर बनी फिल्म केरला स्टोरी ये केरला स्टोरी की इन दिनों काफी चर्चा है कहते हैं केरला स्टोरी सिर्फ एक राज्चे में हुई आतंकवादियों की छदम नितियों की साजिश पर आधारित है फिल्म केरल स्टोरी ने लेने बारे विरोध रहा चे किरला मुस्लिम समाद्ना आगेवानों ऐ फिल्म सामे वांधु उठावे चे केरल स्टोरी फिल्म मा केरला नी 32,000 बैलाओना बलजबरी धर्मां तरण नी कहानी चे फिल्म मा दर्शावेली आ कहानी ने बोगस गणावी केटलाक लोको तेनो विरोध करी रहाँ छे फिल्म केलल स्टोरी ने लेने दक्षिन भारत मा घमासान फेलावी छे एक तरफ मुस्लिम समुदायना लोको आफ फिल्म सामे आपती दर्शावी रहाँ छे बिजी तरफ रादनेती मा फिल्म ने लेने हंगामों मची गयता हो उसे याद करें तमने भाजब ना करेकरों ने घरे घरे जही जनता सुधी संदेश पहुंचाडवानी अफिल करी छो और जब बेलारी के लोगों का मुझे आशिरवाद मिलेगा ना तो मुझे भी श्टील जैसी ताकत मिल जाएगी और मैं उस ताकत से आपकी जादा से जादा सेवा कर पाऊंगा तो मेरा नमस्कार पहुचाओगे, मेरा प्रनाम पहुचाओगे बोलो भारत माता की, हारत माता की, भारत माता की, बजरंग बली की कणा डगना कूपल मा भाजपना राश्ट्री अद्धिक्ष जेपी नड़ाय जायर सभा ने संभोधन करता कहुँ के नव वर्ष पहला भारत के हुँ हतू भारत प्रस्टाचार ना नाम थी जानीतू हतू भारत घुटनिये पढ़तू हतू जारे तमें मोधी जी ने वड़ा प्रधान बनाविया तैरे भारत विश्वमा सिख्का बनाना अरदेश पनीगा होतू भारत ना जी ट्वेंटी अने ऐसी ओनी बैठक थेह रेचे दुनिया भणना वड़ा प्रधानों मंत्रियों विदेश मंत्रियों भारत आवी रहा चे बारत नी आ उड़क मोधी जी बनावी चे कैसा भारत था ब्रष्टा चार के नाम से जाने जाने वाला भारत था जब आपने मोधी जी को प्रण बनाया तो दुनिया में सिक्का जबाने वाला भारत बन गया इस बात को भी समझना चाहिए चलांग लगाने वाला भारत विक्सत होने वाला भारत कॉधि गंधी तेरी कवर को कभी मोधी जी को मौत का सौधागर केती कभी बिच्चू कहते हैं कभी गंधी नालि का कीड़ा केते हैं कभी जहरीला सांप कहते हैं कभी कहते हैं मोदी तेरी कबर को देगी कभी राम भगवान को कालपनिक बताते हैं तो कभी बजरंग बली के खिलाब भी कॉंग्रेस पार्टी खड़ी हो जाती है लेकिन जब जब इन्हों हिंदू आतंकवाद कहा कॉंग्रेस को मू की खानी पड़ी जब जब मोदी जी को अपमानित किया अपशब्द गए मू की खानी पड़ी जनता ने जवाब दिया है और अब बजरंग बली के ओपर जब प्रशंचिन खड़ा करतन को अपमानित करने का काम करते हैं और कॉंग्रेस की ये सोच हिंदू विरोधी कैसे वो भी दिखती है जो कॉंग्रेस पार्टी है ये तुष्टि करन के सीवा और कोई रास्थिती नहीं जानते है हमारे जब कंस्टिटूशन बना था उस समाई अंबेकार जी ने बोला था कि हमारा जो भी रिजर्वेशन होगा ये कॉमिनिटू को मिलेगा धरम का अधर में रिजर्वेशन नहीं मिलेगा लेकिन कॉंग्रेस सरकार ने क्या किया था कि हमारे भारत में रिजर्वेशन मुसल्मान को करना तक में चार पर्शन रिजर्वेशन दिया था करनाटक कॉंग्रेस ना नेता डिके शीख कुमारे गईकाले निविदन आपिवतू के जो करनाटक मा कॉंग्रेसनी सरकार बन्षे तो करनाटक मा अनेक जग्या हन्वान जीना मंदिरों बन्षे अनिवेदन बाद हवे राजकरन शरू थाई करूछे केंद्रिय मंत्री सुरुति इरान ये बलटवार करता करूँ के हूँ शीख कुमार जीने कहवा मांगूज जुके तेव मुख्य मंत्री बनवाना ना थी तेथी तेव मंदिर नुगंचन ना आपे तो सारू मारो देमने परशना थे के आओ आके बोलता पहला देमने थोड़ू विचारवानी जरूर शे करना के इसलाम मांना रा मुर्ती नी पुजा करी शक्ता ना थी मंदिरों बना भी शक्ता ना थी मार जी से बड़ी विनमरता से कहना चाहती हूँ कि एक तो वो मुख्यमंत्री बन नहीं रहे इसलिए मंदिर वाला जूटा वादा ना ही करें तो बेहतर है लेकिन दूसरा मेरा उनसे प्रश्ण है कि क्या ऐसा वाक्य कहने से पहले उन्होंने श्रीमती वादरा से चेक किया और मैं यह इसलिए कह रही हूँ क्योंकि 2019 के लोकसभा के अमेठी के चुनाव में मैंने श्रीमती वादरा को नमाज अता करते वे देखा था सड़क पर अब हम सब जानते हैं कि जो इसलाम धर में विश्वास करते हैं वो मूर्ती के उपासक नहीं हो सकते मन के चेक कांघ sowर के फिश्वास कांघ धालली और मसबच और खिषैं moved I moudi अनिवे द हमाचल प्रदेश ना मूंक्य मंत्रिय सुखight म अचले BC K लगाते हैं तो जो भी कांग्रेस की कनाटका के है वो सुभा कई हनुमान 4 करते हैं हमारी वीधी के अन्यप कई भाग है कोई हनुमाज चालीसा पढ़ता की संक्ट मोचक है कई और तरह से राम की प्रता पढ़ता है और हिंदू संस्कृति में कई धरम यहां से हुए तो इसलिए इस परकार की बात करना की बजरंग बली को दिया जाए हो कॉंग्रेस वाले भी जरंग बली का बटन दबा कर हाथ का नशानी दभाएंगे और कंडाट का में